आइए आपका इंतजार था। Hey everyone, this is Rahul. तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप घर पर सुरक्षित होंगे, ठीक होंगे। तो आज की वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि आप अपनी जो Class 11 की physics है वो कम से कम समय में कैसे फिनिश कर सकते हो। दोस्तों, अगर आपने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है या फिर थोड़ा बहुत पढ़ रखा है तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है। आपके एग्जाम काफी नजदीक है, तो अगर आप चाहते हो कम समय में कंप्लीट करना सिलेबस तो ये वीडियो आपके लिए बेस्ट है। तो इस वीडियो में आप क्या क्या देखने वाले हो सबसे पहले वो देख लो। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा Class 11 physics में जो कितनी यूनिट्स हैं और कौन कौन सी यूनिट आपके लिए इंपॉर्टेंट है और हर एक यूनिट के चैप्टर वाइज वेटेज भी बताने वाला हूं। सेकंड नंबर पर मैं बात कर रहा हूं कि आपके कौन कौन से Class 11 के इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं जहां के ज्यादा सवाल आते हैं आपके एग्जाम में। थर्ड नंबर में बात करूंगा बेस्ट रिसोर्सेज के बारे में, स्टडी मटेरियल के बारे में, कौन से वो बेस्ट चैनल यूट्यूब चैनल है जहां से आपको पढ़ना है, कौन सी बुक फॉलो करनी है इस समय के लिए, और आपको कंप्लीट Class 11 physics से नोट्स कहां से मिलने वाले हैं पूरी। तो फोर्थ नंबर पर मैं बताऊंगा आपको कितने घंटे देने हैं अगर आप कंप्लीट physics कंप्लीट करना चाहते हैं अपने कम से कम समय में। और फिफ्थ नंबर पे मैं आपको बताऊंगा कि प्रो टिप आपके लिए क्या रहने वाली है। ये टिप्स बिल्कुल भी मिस मत करना आप। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स बिगिन। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं आपकी यूनिट्स के बारे में। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपकी जो Class 11 की यूनिट्स है वो टोटल 10 यूनिट्स है। ये 10 यूनिट्स ही आपको 70 आउट ऑफ 70 दिला सकती है। अब वो कैसे दिला सकती है वो इस वीडियो में बात करने वाला हूं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, जो आपकी टोटल 10 यूनिट्स है, ये 10 यूनिट स्टार्टिंग की जो 3 यूनिट्स है वो आपकी 23 मार्क्स स्कोर कर रही है। उसके बाद है 17 मार्क्स की जो बची यूनिट वो स्कोर कर रही है। नेक्स्ट आती है 20 मार्क्स की जो यूनिट स्टोर कर रही है, और लास्ट की जो यूनिट है वो आपकी भाई 10 मार्क्स की वेटेज रख रही है। तो इन यूनिट्स को आपको किस तरह से कंप्लीट करना है आगे मैं बात करने वाला हूं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं इंपॉर्टेंट चैप्टर की, Class 11 physics में कौन कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले मैं बता देता हूं आपका जो इंपॉर्टेंट चैप्टर आता है वो आता है भाई काइनामेटिक्स। काइनामेटिक्स काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इससे हर साल आपके फाइनल एग्जाम में सवाल आते ही आते हैं। एंड नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर आपका ग्रेविटेशन। ग्रेविटेशन काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, अगर आप इस चैप्टर को अच्छे से कर लेते हो तो आपको क्लास ट्वेल्थ में भी दिक्कत नहीं आएगी। एंड उसके बाद है आपका वर्क एनर्जी पावर, ये भी काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। एंड जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर आता है वो आता है भाई आपका फ्लूइड वाला चैप्टर। अगर आपको जानना है कि चैप्टर वाइज कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं तो उसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो बना रखी है, तो आप चेकआउट कर लेना, चैनल पर जाके देख लेना, आपको मिल जाएगी chapter wise 100% Guaranteed Topics के नाम से। तो अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि बेस्ट रिसोर्सेज कौन कौन से रहने वाले हैं कम से कम समय में आपका Class 11 की physics कंप्लीट हो जाए। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बुक्स के लिए। तो भाई बुक्स तो आपके लिए एनसीईआरटी बेस्ट रहेगी, लेकिन एनसीईआरटी को इस समय पर आपको रीडिंग नहीं करनी है। रीडिंग क्या करनी है आपको, सिंपल से आपको मोटी मोटी बुक पढ़ने बैठोगे तो इस समय पर आपका कंप्लीट नहीं होने वाला। तो सिंपल आपको क्या करना है, यूट्यूब पर वन शॉट वीडियोस देखनी है। अब कौन कौन सी वीडियो देखनी है वो आपको मैं सजेस्ट कर देता हूँ चैनल। तो सबसे पहले आपको बेस्ट चैनल सजेस्ट कर दूंगा मैं आपका अभिषेक साहू सर का।
दोस्तों इन्होंने आप पूरी Class 11 physics की वन शॉट वीडियो बना रखी है, अभी धीरे धीरे चल रही है, अभी थर्मोडायनेमिक्स तक कंप्लीट हो गया है, तो आप चैनल जाके चेकआउट कर लेना। एंड नेक्स्ट चैनल है आपका राधिका क्लासेस थे, ये भी काफी हेल्पफुल चैनल है। इन्होंने ब्लैक बोर्ड पे अच्छी तरीके से आपके लिए वन शॉट वीडियो बना रखी है Class 11 physics की, तो आप इनका चैनल चेकआउट कर सकते हो। एंड नेक्स्ट चैनल आता है आपका लर्न ओ हब। दोस्तों अगर आप देखना चाहते हो मैडम से पढ़ना पसंद है आपको, तो ये चैनल आप जाकर चेकआउट कर सकते हो। इसमें आपके लगभग सभी चैप्टर कवर कर दिए गए हैं। तो अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि भाई हमें नोट्स कहां से मिलेंगे। दोस्तों मैं आपको बता दूं, आपके लिए पूरे तैयार नोट्स रख रखे हैं, डिस्क्रिप्शन में जाना है आपको, क्लिक करना है पीडीएफ पे, वहां पर आपको कंप्लीट Class 11 physics के नोट्स मिल जाएंगे, वो तो वहां से डाउनलोड कर लेना। तो अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि भैया हमें कितने घंटे देने हैं पूरी कंप्लीट physics करने के लिए। तो मैं भाई बताऊं आपको, तो भाई इस समय पर आप अच्छे से प्रॉपर कंप्लीट करना चाहते हो कि आप चाहते हो कि मेरी क्लास ट्वेल्थ वेस्ट ना जाए, ताकि मैं अच्छे से Class 11 के चैप्टर कर लूं, तो भाई मैं आपको बता दूं आपको कम से कम है ना दो घंटे तो देने ही पड़ेंगे। अगर आपके पेपर में कम समय बच गया है तो भाई आपको तीन घंटे देने पड़ेंगे, लेकिन आपके एक से डेढ़ महीना बचा है तो आप एक घंटा सॉरी दो घंटे डेली के दे सकते हो। तो अब हम बात कर लेते हैं प्रो टिप की। प्रो टिप क्या रहने वाली है, तो मैं आपको बता दूं जो जो मैंने इस वीडियो में बताया अगर आप उसको फॉलो कर लेते हो अच्छे से तो भाई आप कम से कम समय में अपना सिलेबस कंप्लीट कर लोगे। पहली प्रो टिप तो ये है, और दूसरी प्रो टिप ये है कि अगर जो मैंने इंपॉर्टेंट चैप्टर बताए हैं, खास करके ग्रेविटेशन चैप्टर, वो आप अच्छे से कर लेते हो तो क्लास ट्वेल्थ में जो फर्स्ट यूनिट है उसमें आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि भाई पूरा कंसेप्ट ग्रेविटेशन का उस चैप्टर में यूज होने वाला है। अगर आप बाकी के जानना चाहते हो कि ऐसे कौन से चैप्टर हैं Class 11 के जो क्लास ट्वेल्थ में काफी हेल्प करने वाले हैं, उसके लिए वीडियो बना दो तो मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा। तो आई होप आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। ऐसे हेल्पफुल कंटेंट के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो see you in the next video, तब तक के लिए गुड बाय।